Hello friends, first of all good morning to all of you. Hi, this is shamsher Rajput. So आज के इस वीडियो में हम करेंगे General Knowledge With Special Reference To J&K part second. तो पार्ट वन ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दिया अपने पहले यूट्यूब पहले वीडियो में। तो आज का रहने वाला पार्ट टू, पार्ट टू काफ़ी हेल्प करेगा आपकी JKSSB Panchayat Account Assistant exam के लिए। तो अगर हम बात करें फ्रेंड्स, ये जो General Knowledge With Special Reference To J&K है, ये थर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे जहाँ से। तो इस जो सीरीज़ है, इस सीरीज़ को आप आसान सिंपल से इसको आप क्या कर सकते हो, इसको आप हर एक क्वेश्चंस को आपने इसको ध्यान से देखना है। और जितने भी क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा वो ऐसे क्वेश्चंस हैं कहीं ना कहीं एग्जाम में पहले ही पूछे गए हैं। अगर हम बात करें JKSSB point of view से, तो JKSSB point of view से हम वही क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। इसके साथ साथ अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक की चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। और बहुत सारी वीडियोस मैंने अपने इसी यूट्यूब चैनल पे अपलोड की हैं, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो, वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। अगर हम बात करें पंचायत अकाउंट असिस्टेंट की, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे थर्टी मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। एक वीडियो ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर दी है, ये दूसरा वीडियो रहेगा हमारा। इसके बाद एक वीडियोस मैं और अपलोड करूँगा। तो वन बाय वन जो तीन वीडियोस आएंगे General Knowledge With Special Reference To J&K, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके अकाउंट असिस्टेंट एग्जाम्स के लिए। तो जैसे मैंने आपको बता दूँ, तीस मार्क्स के क्वेश्चन जहाँ से आएंगे, थर्टी मार्क्स के। और अगर आपके पास टाइम कम है तो आप MCQs videos देख सकते हो। मेरी MCQs videos काफ़ी ज़्यादा मैंने अपलोड की है इसी यूट्यूब चैनल पे। तो MCQs video आपको शॉर्ट टाइम टाइम में ज़्यादातर ज़्यादा सिलेबस कवर करने में आपकी हेल्प करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन नंबर। ऑलरेडी मैंने टेन क्वेश्चंस किए थे अपने फर्स्ट वीडियो में, तो आज हम टेन से आगे करेंगे। टेन से आगे तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है, in which year Pradhan Mantri Ujjwala Yojana was launched in. तो कौन से ईयर में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो थी वो लॉन्च की गई? 2016 में, 2017 में, 2018 में या 2019 में? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगर आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना कब लॉन्च की गई थी? फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका right option friends option A. तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है ये लॉन्च की गई थी 2016 में, तो इसका जो ए है वो राइट ऑप्शन है। चलिए कुछ इसका एक्स्ट्रा देख लेते हैं। जो मिनिस्ट्री है एनर्जी की, जो मिनिस्ट्री है current union minister of state, तो जी कौन है अभी इंडिपेंडेंट चार्ज इज राजकुमार। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है लॉन्च की गई 2016 में, ऑप्शन इसका ए है। और जो मिनिस्ट्री है energy, current union minister of state या इंडिपेंडेंट चार्ज, ये है अभी राजकुमार सिंह।
फ्रेंड्स, जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है ये लॉन्च की गई थी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा ऑन फर्स्ट मई 2016 में, ताकि डिस्ट्रीब्यूट किए जा सके 50 million LPG connection to women of below poverty line, BPL families के रिलेटेड जो भी बीपीएल फैमिली से जो भी वीमेन बिलोंग करती हैं, 50 मिलियन एलपीजी कनेक्शन दिए जाए दिए गए आप बिलो पॉवर्टी लाइन्स वीमेन जो बिलोंग करती है बीपीएल फैमिली से। तो ये लॉन्च की गई स्कीम फर्स्ट मई 2016 में। तो इसको लॉन्च किया किसने किया? प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 है, in which year Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana was launched. तो कौन से ईयर में Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana वो लॉन्च की गई? जहाँ पे लॉन्च का स्पेलिंग गलत है friends, L A N U N C H E D, ठीक है फ्रेंड्स, लॉन्च्ड। तो Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana जो है वो कब लॉन्च की गई? 2014 में की गई, 15 में, 16 में या 17 में? फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास। तो Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana कब लॉन्च की गई, देखते हैं इसका फ्रेंड्स राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन है friends option A, option A means 2014 में Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana was launched in 2014। Option A is the right option. ये किसकी मिनिस्ट्री के अंडर आती है? Ministry of finance, ministry of finance, ठीक है friends. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana was launch 2014 और जो किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है? Ministry of finance. अभी जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो है श्रीमती निर्मला सीतारमण, श्रीमती निर्मला सीतारमण, ठीक है फ्रेंड्स। श्रीमती निर्मला सीतारमण जो है अभी फाइनेंस मिनिस्टर है इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें अगर इसकी एक्सप्लेनेशन है, Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana जो है कंपेन जो लॉन्च किया गया प्रधानमंत्री के द्वारा, प्रधानमंत्री पीएम ऑफ इंडिया जैसे नरेंद्र मोदी ने किया, and twenty eighth August 2014 he had announced this scheme on the first Independence Day speech on 15 August 2014 को, ठीक है। इस स्कीम को अगर लॉन्च करने की बारी है तो लॉन्च किया गया इसको 28 अगस्त 2014 को, मगर जो इस स्कीम को जो अनाउंस किया गया था, ठीक है, इसको इस स्कीम को कब अनाउंस किया गया था? इस स्कीम को अनाउंस किया गया था जब उन्होंने फर्स्ट डे इंडिपेंडेंस स्पीच दी थी 2015 अगस्त 2014 में, ठीक है। लॉन्च होती है 28 अगस्त में और स्कीम को अनाउंस किया था 15 अगस्त 2014 में, क्योंकि इसको फर्स्ट डे स्पीच इसलिए, इंडिपेंडेंस स्पीच इसलिए बोला क्योंकि 2014 में बीजेपी की गवर्नमेंट सत्ता में आई थी, ठीक है, बीजेपी की गवर्नमेंट सत्ता में आई थी और नरेंद्र मोदी जी जो थे वो थे नरेंद्र मोदी जी पीएम बने थे, ठीक है फ्रेंड्स। सो अभी भी हैं वो, इनका पीएम नरेंद्र मोदी का ये सेकंड टेन्योर है। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 कहता है the rabi crops sown in which month, मतलब राबी क्रॉप्स जो कौन से मंथ में उसको सोन किया जाता है।
मार्च अप्रैल में, जून जुलाई में, अक्टूबर नवंबर में, जनवरी फरवरी में। तो ऑप्शन हैं आपके पास, देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन है सी, अक्टूबर नवंबर। ठीक है फ्रेंड्स, राबी क्रॉप्स वो होती हैं जब हम कोई विंटर में क्रॉप्स लगाते हैं, जैसे अभी विंटर है तो अभी हम क्रॉप्स लगाएंगे, जैसे बीट हो गई, ठीक है फ्रेंड्स, बीट वगैरह होगी, जैसे मैं बीट की एग्जांपल दे रहा हूँ, तो अब हम बीट लगाएंगे तो अक्टूबर नवंबर में होती है राबी क्रॉप्स, राबी क्रॉप्स सोन की जाती है अक्टूबर नवंबर में। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए जी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, which of the following is kharif crops. ठीक है, राबी क्रॉप्स वो होती हैं जो हम विंटर में जिसको सोन करते हैं, और खरीफ क्रॉप्स को कौन सी होती हैं जो हम आ, मतलब आ, मार्च अप्रैल में जहाँ जून जुलाई में, मई जून में करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें जो है, इसमें कौन सी खरीफ क्रॉप है, ग्राउंड नट है, मेज है, पैडी है या ऑल ऑफ द अबव। ठीक है फ्रेंड्स, फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास। देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन डी, मतलब ग्राउंड नट, मेज और पैडी, ये तीनों के तीनों खरीफ क्रॉप्स हैं, तभी इसका ऑप्शन आ गया ऑल ऑफ द अबव। तो राइट ऑप्शन इसका part D. Question number fifteen कहता है friends, the blue revolution is related with. Blue revolution जो है किससे रिलेटेड है? क्या वो फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड है, food grain production, food grain production से रिलेटेड है, ऑयल सीड प्रोडक्शन से या मिल्क प्रोडक्शन से? ऑप्शन हैं आपके पास फोर। तो blue revolution is related with, friends इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए। देखिए fish production, blue revolution is related with fish, fish production. तो जहाँ पे ब्लू आप इसको ऐसे भी बोल सकती हो, ब्लू हम किसको बोलते हैं, वाटर को। ठीक है, जैसे आप सी का वाटर देखते हो ब्लू होता है, ठीक है, तो ब्लू वाटर को, और वाटर में क्या होती है, फिश। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हो कि ब्लू वाटर रेवोल्यूशन रिलेटेड किससे है, फिश से रिलेटेड। ब्लू से आपको लर्न होगा वाटर, और वाटर में क्या होती है, फिश। ठीक है, तो blue revolution is related with fish production. Next question, question number sixteen है, doctor M S Swaminathan has discuss discuss himself in in which of the following fields. तो स्वामीनाथन ने अपने इसमें कौन सी फील्ड को अपने मतलब उसमें किया था उन्होंने, न्यूक्लियर फिजिक्स में, एग्रीकल्चर में, एस्ट्रोफिजिक्स में या मेडिसिन में। ये ऑप्शन हैं आपके पास फोर। देखते हैं फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन है option C. Option C means astrophysics. तो doctor Swaminath has discussed himself in which of the following field, that is astrophysics. So option C is the right option.
तो सी ऑप्शन है जैसे उसमें land scarce, labour surplus economy, ये सारी की सारी चीज़ें आ गई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कहता है in 1897 first railway line was built in Jammu and Kashmir to connect Jammu with which city. देखिए eighteen ninety seventy, eighteen ninety seven में एक फर्स्ट रेलवे लाइन जो बनाई गई Jammu and Kashmir, तो जो कनेक्ट करती है to connect Jammu with, Jammu से किसके साथ कनेक्ट करती थी, कौन सी सिटी के साथ कनेक्ट करती थी? सियालकोट, उधमपुर, दिल्ली या रावलपिंडी। फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन हैं फ्रेंड्स आपके पास। तो जहाँ से आपने बताना कि eighteen ninety seven, eighteen ninety seven में रेलवे लाइन जो बनाई गई थी Jammu and Kashmir में, जो वो कनेक्ट करती है जम्मू को किसके साथ, कौन सी सिटी के साथ कनेक्ट करती है? सियालकोट के साथ करती है, उधमपुर के साथ करती है, दिल्ली के साथ या रावलपिंडी के साथ। तो देखते हैं फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन, राइट ऑप्शन इसका सियालकोट। ये सियालकोट फ्रेंड्स जो है जी पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स, पाकिस्तान में। रावलपिंडी भी पाकिस्तान में ही है। दिल्ली जो है एक हमारी यूटी है और जो इंडिया की कैपिटल भी है। और अगर हम बात करें उधमपुर, उधमपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है फ्रेंड्स, उधमपुर एक, अ, डिस्ट्रिक्ट है, सॉरी, अ, उधमपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, जैसे मैं बता रहा हूँ उधमपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, ये कहाँ पे है? जे एंड के में, ठीक है फ्रेंड्स। रावलपिंडी और सियालकोट दोनों पाकिस्तान में, ठीक है। और दिल्ली जो है एक यूटी है, जैसे मैंने आपको बताया, ये इंडिया की कैपिटल भी है। और उधमपुर जो एक डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो सियालकोट इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 कहता है who is the first chief minister of J and K. First chief minister of J and K कौन था? Who was the, sorry who was आएगा जहाँ पे, ठीक है, who was the first chief minister of J and K. क्या वो हरि सिंह थे, क्या वो सईद मीर कासिम थे, गुलाम मोहम्मद सादिक थे या डॉक्टर सॉरी शेख अब्दुल्ला थे? तो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर कौन थे हमारे जे एंड के के? तो फ्रेंड्स इसका राइट ऑप्शन है, ऑप्शन है आपके पास फोर अल्टरनेटिव ऑप्शंस, इसका right option option C Ghulam Mohammad Sadiq. Ghulam Mohammad Sadiq जो थे वो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर हैं जे एंड के के, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन सी इसका राइट ऑप्शन है। देखिए जो हरि सिंह है, हरि सिंह लास्ट रूलर, अगर लास्ट रूलर की बात आए तो लास्ट रूल, रूलिंग जो महाराजा थे Jammu Kashmir के वो कौन थे? हरि सिंह थे, ठीक है, हरि सिंह। हरि सिंह का एक बेटा है डॉक्टर करण सिंह, डॉक्टर करण सिंह जो है ये हरि सिंह के बेटे हैं। और डॉक्टर करण सिंह जो थे ये जे एंड के के फर्स्ट गवर्नर बने थे। ठीक है फ्रेंड्स, फर्स्ट गवर्नर अगर जे एंड के का क्वेश्चन आता तो वो डॉक्टर करण सिंह है। क्लियर हो गया आपको? डॉक्टर करण सिंह जो है जे एंड के के फर्स्ट गवर्नर थे, गवर्नर थे। तो गुलाम मोहम्मद सादिक जो है इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला एक ज़बरदस्त पर्सनैलिटी रहे हैं हमारे Jammu Kashmir में, नेशनल कॉन्फ्रेंस के फाउंडर, नेशनल कॉन्फ्रेंस। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद इसके बारे में मैं आपको बाद में कोई अगले लेक्चर में बताऊंगा कि शेख अब्दुल्ला जो थे किस तरह से सत्ता में आए और किस तरह से ये चीफ मिनिस्टर बने। ठीक है, शेख अब्दुल्ला के बेटे जो हैं वो हैं फारूक अब्दुल्ला, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के बेटे जो हैं वो है उमर अब्दुल्ला। ठीक है फ्रेंड्स, ये है अब्दुल्ला डायनेस्टी। तो शेख अब्दुल्ला के बेटे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला के बेटे जो हैं वो हैं उमर अब्दुल्ला। ठीक है, शेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला जी तीनों ही चीफ मिनिस्टर हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये शेख अब्दुल्ला भी अपने टाइम में चीफ मिनिस्टर बने थे, उसके बाद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला भी चीफ मिनिस्टर रहे थे, उमर अब्दुल्ला भी चीफ मिनिस्टर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 कहता है Sheikh Abdullah died in the year. Sheikh Abdullah की जो डेथ हुई थी वो कब हुई थी? 1978 में हुई थी, 1982 में, 1985 में या 1989 में? ऑप्शन है आपके पास, देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है। इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, मतलब 1982 में शेख अब्दुल्ला की जाके डेथ हो गई थी। तो died in the year 1982। Question number 20 है, name the person who on 18 March 2015 elected as a speaker of 12th legislative assembly of J and K. तो जहाँ पे उस पर्सन का नाम बताना है जो 18 मार्च 2015 को इलेक्ट किया गया speaker 15 12 twelfth legislative assembly of J and K. क्या उसका नाम मोहम्मद शफ़ी था, बशारत बुखारी था, कविंदर गुप्ता था या नाइम अख्तर था? ऑप्शंस आपके पास हैं, फोर अल्टरनेटिव ऑप्शंस। तो 18 मार्च 2015 को इलेक्ट किया गया था, स्पीकर स्पीकर को इलेक्ट किया था twelfth legislative assembly of J and K का। तो इसका राइट ऑप्शन है friends option C, Kavinder Gupta. ठीक है, कविंदर गुप्ता को इलेक्ट किया गया 18 मार्च 2015 को as a speaker of twelfth legislative assembly of J and K. तो कविंदर गुप्ता फ्रेंड्स आपको पता होगा, कविंदर गुप्ता डिप्टी सीएम भी रहे हैं। ठीक है, डिप्टी सीएम भी रहे हैं Jammu Kashmir के, और जी बिलोंग करते हैं बीजेपी पार्टी से। ठीक है फ्रेंड्स, बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। Next question, question number 21, the Shalimar Bagh was built by. Shalimar Bagh जो था वो किसने बनाया था? अकबर ने, जहांगीर ने, बाबर ने या शाहजहां ने? शाहजहां ने आपको पता ताजमहल बनाया था। ठीक है, तो जहाँ पे जो राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी जहांगीर। ठीक है फ्रेंड्स, जहांगीर जो है राइट ऑप्शन है। Shalimar Bagh was built by Jahangir. Question number twenty two है, who fought Kashmir from, sorry who bought Kashmir from British. British से जो कश्मीर है वो किसने खरीदा था? रंजीत सिंह ने, महादाजी से सिंधिया ने, सयोरियो सियोरियो गायकवाड़ ने या गुलाब सिंह ने। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन है आपके पास। तो कश्मीर को किसने खरीदा था ब्रिटिशर से? तो राइट ऑप्शन है इसका फ्रेंड्स डी, गुलाब सिंह ने। ठीक है, गुलाब सिंह जो है फर्स्ट रूलिंग रूलर रहे हैं जे एंड के डोगरा डायनेस्टी की फर्स्ट। ठीक है फ्रेंड्स, गुलाब सिंह। एक हुई थी फ्रेंड्स ट्रीटी ऑफ, एक आ, हुई थी treaty of Amritsar, treaty of Amritsar हुई थी अमृतसर जो हुई थी 1846 में। उस ट्रीटी ऑफ अमृतसर के दौरान इन्होंने गुलाब सिंह ने जम्मू कश्मीर को ख़रीदा था, कश्मीर को ख़रीदा था, जम्मू कश्मीर को किससे? ब्रिटिशर से। अगर इसका ऑप्शन आता आपको कितने पैसे से ख़रीदा था, वो था सेवेंटी फाइव लाख। ठीक है फ्रेंड्स, सेवेंटी फाइव लाख से ख़रीदा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty three, Pandrethan the old city of Srinagar was founded by. Pandrethan जो ये ओल्ड सिटी है श्रीनगर की, इसको किसने फाउंड किया था? अशोका ने, गौतम ने, गोंदाना वन ने या युधिष्ठिरा ने। तो ऑप्शन है आपके पास, देखते हैं इसका राइट ऑप्शन क्या है फ्रेंड्स। इसका राइट ऑप्शन है अशोका। ठीक है, तो Pandrethan the old city of Srinagar was founded by Ashoka, option A is the right option. चलिए next question, question number twenty four है, who was Jammu and Kashmir chief minister in nineteen eighty three. Nineteen eighty three में जम्मू कश्मीर का जो चीफ मिनिस्टर था वो कौन था? फारूक अब्दुल्ला, गुलाम नबी आज़ाद, भीम सिंह, मुजफ्फर बेग। तो ऑप्शन हैं आपके पास। देखिए 1982 तक जो चीफ मिनिस्टर रहा था वो रहा था शेख अब्दुल्ला। ठीक है फ्रेंड्स, शेख अब्दुल्ला, जैसे मैंने आपको बताया 1982 में शेख अब्दुल्ला की जाके डेथ हो जाती है। उसके बाद चीफ मिनिस्टर जो बने थे वो बने थे इनके बेटे फारूक अब्दुल्ला। तो ऑप्शन इसका जो है राइट ऑप्शन है A, Farooq Abdullah is the right option. Question number twenty five, which town in Jammu and Kashmir is also known as apple town. तो कौन से टाउन को, टाउन जम्मू कश्मीर का जो टाउन है उसको जाना जाता है एप्पल टाउन के नाम से? सोपोर, अनंतनाग, शोपियां या जम्मू। फोर अल्टरनेटिव ऑप्शन है आपके पास। तो इसका जो राइट ऑप्शन है फ्रेंड्स, कौन सा राइट ऑप्शन होगा? इसका राइट ऑप्शन है फ्रेंड्स ऑप्शन ए, Sopore, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन ए जो उसका राइट ऑप्शन है, सोपोर जो है इसको जाना जाता है apple town of, apple town of Jammu and Kashmir, ठीक है। तो इस तरीके से आज हमने क्वेश्चंस किए 25 तक। नेक्स्ट भी हम जो इसके और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, ये इसके Jammu and Kashmir General Knowledge With Special Reference To J&K, वो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में इसको कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपका, आपको आज का ये वीडियो, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट जो मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहता हूँ, जितने भी क्वेश्चन सामने किए हैं MCQs, आप कमेंट सेक्शन में जाके वन बाय वन मुझे ये बताना कि आपने आज जो हमने 15 क्वेश्चंस किए हैं, 15 में से आपकी जो है कितने क्वेश्चंस आपके ठीक हैं। तो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे आपको ये क्वेश्चंस। और आपने कमेंट सेक्शन में पक्का ये बताना मुझे कि आपके क्वेश्चंस आज के कितने ठीक हुए हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में अपने, तब तक के लिए friends good bye, take care.